Hello friends, welcome to Root. दोस्तों, आज के वीडियो लेक्चर में हम indian geography का एक महत्वपूर्ण टॉपिक जो भारत के जलप्रपात या फिर वाटरफॉल हैं, इनसे रिलेटेड जो एमसीक्यूज हैं महत्वपूर्ण, जहां से एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इन सभी एमसीक्यूज को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने भारत के जलप्रपातों का थ्योरी सेक्शन देखा था, जिसमें हमने महत्वपूर्ण जितने भी जलप्रपात हैं के बारे में मैंने आपको समझाया था। तो यदि आपने प्रीवियस वो वाला लेक्चर नहीं देखा है तो पहले आप वो वाला लेक्चर देख लीजिए, उसके बाद यदि आप एमसीक्यूज को लगाएंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से चीज़ें क्लियर होंगी। ठीक है, तो चलिए आप टॉपिक को स्टार्ट करते हैं और आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए क्योंकि महत्वपूर्ण सेशन होने वाला है। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, भारत के किस जलप्रपात को महात्मा गांधी जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है? Which waterfall of the India is known as Mahatma Gandhi waterfall? ठीक है, ऑप्शन देख लेते हैं, शिव समुद्रम, जोग, हुंड्रू या फिर चुलिया। तो बच्चों जो महात्मा गांधी जलप्रपात है <clears throat> ये जोग जलप्रपात या फिर इसको जोग गरसोप्पा जलप्रपात भी बोला जाता है, है ना, इसका नाम है। आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट जलप्रपात है बच्चों। कई बार यहाँ से एग्जाम में रिपीट होता है कि महात्मा गांधी जलप्रपात के नाम से किस जलप्रपात को जाना जाता है, तो जोग गरसोप्पा जलप्रपात को महात्मा गांधी जलप्रपात या फिर वाटरफॉल के नाम से जाना जाता है ना। इसको जोग गरसोप्पा भी बोलते हैं साथ में, जोग गरसोप्पा, गरसोप्पा। इसके अलावा ये कहाँ पर है, तो कर्नाटक राज्य में स्थित है, दक्षिण भारत का एक राज्य है। इसके अलावा शरावती नदी पर ये स्थित है, आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और इसकी ऊंचाई कितनी है, 253 मीटर इसकी हाइट है या फिर ऊंचाई है, तो ये बात भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिव समुद्रम जलप्रपात किस राज्य में स्थित है या फिर लोकेटेड है? In which in which state is the Shivasamudram waterfall situated? ठीक है, चलिए <clears throat> तो देखिए तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक या फिर आंध्र प्रदेश। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों कर्नाटक राज्य में ये स्थित है शिव समुद्रम जलप्रपात, इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना। इसके अलावा किस नदी पर है, तो कावेरी नदी पर ये स्थित है ना। कावेरी नदी का ओरिजिन भी कहां से होता है, कावेरी नदी की यदि बात करेंगे तो इसका ओरिजिन भी पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में जो ब्रह्मगिरी की पहाड़ियां हैं यहाँ आसपास से इसका ओरिजिन होता है, तो आपको याद रखना है कर्नाटक राज्य से इसका ओरिजिन होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कुंचिकल जलप्रपात को भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात माना जाता है, यह इसकी ऊंचाई कितनी है या फिर हाइट कितनी है? ठीक है, तो पहले इसका आंसर देख लेते हैं, फिर डिटेल डिस्कस करते हैं। 350, 455 मीटर, 660 मीटर या फिर 265 मीटर। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों 455 मीटर हाइट है कुंचिकल वाटरफॉल की, है ना। कहां पर लोकेटेड है, कहां पर स्थित है ये, तो कुंचिकल जो जलप्रपात है ये कर्नाटक राज्य में ही स्थित है, शिमोगा जिला है कर्नाटक में, वहां पर ही ये स्थित है, उसी के पास स्थित है, आपको याद रखना है। इसके अलावा वराही नदी पर, वराही नदी पर ये स्थित है, आपको याद रखना है। नदी भी इंपॉर्टेंट है ना, कौन सी नदी है, वराही नदी है, तो आपको न, न, नदी का नाम भी याद रखना है, राज्य भी याद रखना है और इसकी हाइट भी याद रखना है, क्योंकि भारत का सबसे ऊंचा वाटरफॉल है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे।
कर्नाटक में स्थित गोकक जलप्रपात गोकक जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? ये सारे जलप्रपात मैंने आपको ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर में पढ़ाए हुए हैं, जिसमें हमने जलप्रपात की थ्योरी को डिस्कस किया है, तो आप वो वाला लेक्चर एक बार जरूर देख लीजिए, ठीक है। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं, कावेरी, दामोदर, कृष्णा या फिर घाट प्रभा। तो जो बच्चों जो गोकक जलप्रपात या फिर वाटरफॉल है ये घाट प्रभा नदी पर स्थित है। इस पर है, घाट प्रभा नदी पर स्थित है। और घाट प्रभा किसकी सहायक नदी है? तो कृष्णा की सहायक नदी, कृष्णा की सहायक नदी है। ये भी मैंने आपको समझाया था प्रीवियस लेक्चर में, तो आपको ये भी याद रखना है क्योंकि सहायक नदियों से भी क्वेश्चन आ जाता है। तो इंपॉर्टेंट जलप्रपात है गोकक जलप्रपात घाट प्रभा नदी पर, और किस राज्य में है? तो कर्नाटक राज्य में है। कहीं से भी कैसा भी क्वेश्चन बन सकता है, राज्य भी पूछा जा सकता है, नदी भी पूछी जा सकती है, है ना, कुछ भी पूछा जा सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, कर्नाटक में स्थित जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित? ठीक है, जोग गरसोप्पा का एक ऑलरेडी हमने क्वेश्चन देखा था, अब यहाँ पर नदी से पूछा है। तो पहले ऑप्शन देख लेते हैं, सरयू नदी, हुगली नदी, शरावती नदी या फिर मांडवी नदी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? शरावती नदी, जो कर्नाटक में बहती है, इस पर ही जोग गरसोप्पा जलप्रपात स्थित है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार यहाँ से एग्जाम में अलग अलग तरीके से क्वेश्चन रिपीट होता है, ठीक है। तो शरावती नदी पर जोग गरसोप्पा या फिर इसको महात्मा गांधी जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है, स्थित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हुंड्रू जलप्रपात भारत के किस राज्य में स्थित है, है ना। हुंड्रू जलप्रपात काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। ऑप्शन देख लेते हैं, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड या फिर बिहार। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, झारखंड राज्य में रांची के पास, जो इसकी कैपिटल है, रांची के पास हुंड्रू वाटरफॉल या फिर हुंड्रू जलप्रपात स्थित है, ठीक है। काफी महत्वपूर्ण है बच्चों, आपको याद रखना है। इसके अलावा किस नदी पर है? तो स्वर्ण रेखा नदी पर है, स्वर्ण रेखा नदी पर है। तो नदी का नाम और राज्य का नाम दोनों आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, चुलिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? चुलिया जलप्रपात की बात की जा रही है। ऑप्शन देख लेते हैं, नर्मदा नदी, चंबल नदी, ताप्ती नदी या फिर सोन नदी। तो यदि आप चुलिया वाटरफॉल की बात करेंगे तो ये चंबल नदी पर स्थित है। इसके अलावा कहां पर स्थित है? तो राजस्थान राज्य में स्थित है, राजस्थान राज्य में स्थित है चुलिया जलप्रपात। कहां पर? कोटा के पास। कोटा यहाँ पर एक जगह है, ठीक है, तो कोटा के पास ही स्थित है, याद रखना है, चंबल नदी पर चुलिया जलप्रपात। इसके अलावा चंबल नदी कहाँ बहती है? तो मध्य प्रदेश से ओरिजिन होता है, राजस्थान जाती है, उसके बाद उत्तर प्रदेश में जाकर के यमुना में मिल जाती है। तो यमुना की ये सहायक नदी है, ये बात भी आपको याद रखना है, किसकी? यमुना की सहायक नदी है। और यमुना किसकी सहायक नदी है? यमुना गंगा की सहायक नदी है, प्रयागराज में जाकर के गंगा में मिलती है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत के किस जलप्रपात को भारत का नियाग्रा वाटरफॉल भी कहा जाता है? तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता है। अब मुझे आप लोग पहले कमेंट में बताना कि जो नियाग्रा वाटरफॉल है ये कहाँ पर स्थित है और इसकी क्या विशेषता है ना, आप कमेंट में मुझे जरूर आंसर देना इसका। चलिए, तो भारत का नियाग्रा जलप्रपात किसको बोलते हैं, पहले ऑप्शन देख लेते हैं, कुंचिकल, दूध सागर, चित्रकूट या फिर गोकक।
तो बच्चों जो छत्तीसगढ़ का चित्रकूट जलप्रपात है, है ना, चित्रकूट जलप्रपात है, इसे भारत का नियाग्रा जलप्रपात भी कहा जाता है, क्योंकि इसका जो आकार है घोड़े की नाल की तरह है इस प्रकार से, और इसी तरह से आप देखेंगे तो नियाग्रा वाटरफॉल भी है ना, इस कारण से इसको भारत का नियाग्रा जलप्रपात कहा जाता है। कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है, आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण वाटरफॉल है, ठीक है। चलिए <clears throat> अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगले क्वेश्चन को देखने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट दे देता हूं। यदि आप SSC की तैयारी कर रहे हैं, आपका टारगेट SSC है, तो SSC की यदि किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारा SSC का टारगेट बैच ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर हमारी जितनी भी एक्सपर्ट फैकल्टी है आपको टीच करेगी, जैसे मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, जीके जीएस हो गया, सारे सब्जेक्ट जितने भी SSC में पूछे जाते हैं वो सभी आपको हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी के द्वारा पढ़ाए जाएंगे, ठीक है। तो आपको करना क्या है, प्ले स्टोर से Root application को डाउनलोड करना है और बाकी डिटेल आपको वहां पर मिल जाएगी। इसके अलावा यदि बच्चों आप D S S S C code apply करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। तो कोड यूज करना मत भूलना एक्स्ट्रा डिस्काउंट के लिए। इसके अलावा यदि आप मुझसे GEOGRAPHY पढ़ना चाहते हैं, इंटरेस्टिंग तरीके से GEOGRAPHY के कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहते हैं, तो आप Root application पर मुझसे GEOGRAPHY पढ़ पढ़ सकते हैं, चाहे वर्ल्ड GEOGRAPHY हो, indian geography हो, मेरा बैच वहां पर लाइव है, ठीक है। करना क्या है, Root application को डाउनलोड करना है। आप जैसे ही प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे बाकी डिटेल आपको सारी वहां पर मिल जाएगी, है ना। इसके अलावा इंडिविजुअल सब्जेक्ट भी आप अलग अलग पढ़ सकते हैं, जैसे मैथ्स, अर्थमेटिक, एडवांस, इसके अलावा पॉलिटी पढ़ सकते हैं, साइंस पढ़ सकते हैं, इंग्लिश पढ़ सकते हैं, हिस्ट्री पढ़ सकते हैं, सारे सब्जेक्ट की फैसिलिटी वहां पर है, इंडिविजुअल आप वहां पर पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो एक बार आप विजिट जरूर कीजिए Root application को। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। इनमें से कौन सा जलप्रपात राजस्थान में स्थित नहीं है, है ना, राजस्थान में लोकेटेड नहीं है। अलेवा वाटरफॉल, भीमताल, गोकक या फिर गैपरनाथ। इसका आंसर हो जाएगा बच्चों सी, गोरखनाथ जो सॉरी गोकक जो जलप्रपात है ये कहाँ पर है? ये कर्नाटक राज्य में स्थित, कर्नाटक में स्थित है, है ना, राजस्थान में नहीं है। बाकी तीनों जो हैं ये तीनों कहाँ पर है? राजस्थान राज्य में स्थित। ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं, आपको पता होना चाहिए कौन सा जलप्रपात कहाँ पर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पालारूवी वाटरफॉल कहाँ पर या फिर किस राज्य में स्थित है? तो पालारूवी जल वाटरफॉल जो है बच्चों ये कहाँ पर है? केरल राज्य में है। ए आंसर इसका सही हो जाएगा, केरल राज्य में ये स्थित है पालारूवी वाटरफॉल। ये सारे वाटरफॉल मैंने आपको पढ़ाए थे, मैं फिर से आपसे बोल रहा हूँ, यदि आपने इसका थ्योरी सेक्शन नहीं देखा है तो एक बार थ्योरी सेक्शन देख लीजिए, फिर आप एमसीक्यूज लगाएंगे तो आपको और अच्छे से चीजें बहुत अच्छे से क्लियर होंगी, ठीक है। चलिए <clears throat> अगला देखते हैं, धुआंधार जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? धुआंधार वाटरफॉल किस राज्य में सिचुएटेड है या फिर स्थित है या फिर लोकेटेड है? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश या फिर छत्तीसगढ़। क्या आंसर हो जाएगा इसका? सिंपल सा क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है धुआंधार जलप्रपात। कौन सी नदी बनाती है बच्चों? तो नर्मदा नदी बनाई जाती है, जो कि मध्य प्रदेश की सबसे महत्वपूर्ण नदी है और मध्य प्रदेश से ही इसका ओरिजिन होता है। कहाँ से निकलती है? अमरकंटक अनूपपुर से निकलती है, है ना, मेकाल रेंज से।
<coughs> ये ऑलरेडी डिटेल में मैंने कवर किया हुआ है। भ्रंश घाटी में बहने वाली नदियाँ, उसमें मैंने नर्मदा, ताप्ती और दामोदर तीन नदियाँ पढ़ाई हैं। तो जिस भी बच्चे ने वो लेक्चर नहीं देखा है तो आप हमारे Crazy gk trick के यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं, geography by Sahu sir में, तो आपको ये लेक्चर मिल जाएगा, है ना। वहाँ पर आपको नर्मदा नदी बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो धुआंधार जलप्रपात <clears throat> मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पर किस जबलपुर जिले में स्थित है? जबलपुर जिले में स्थित है, तो ये बात भी आपको याद रखना है, ठीक है। भेड़ाघाट नामक स्थान है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चचाई वाटरफॉल या फिर जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? सॉरी, <coughs> चचाई जलप्रपात की बात कर रहे हैं, ठीक है। ऑप्शन देख लेते हैं, हथनी, सोन, हिरनी या फिर बीहड़। तो बच्चों जो चचाई जलप्रपात है ये कहाँ है? ये भी मध्य प्रदेश में स्थित है और काफी ऊंचा जलप्रपात है, बीहड़ नदी पर स्थित है, बीहड़ नदी पर स्थित है चचाई जलप्रपात। एक रीवा जिला है, है ना, मध्य प्रदेश का रीवा जिला है, वहां पर ही ये स्थित है। आपको याद रखना है, चचाई वाटरफॉल काफी इंपॉर्टेंट है। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। ऑप्शन देख लेते हैं, शिव समुद्रम कावेरी, चूलिया चंबल, जोग कृष्णा, धुआंधार नर्मदा। तो शिव समुद्रम कावेरी बिल्कुल सही है, चूलिया चंबल बिल्कुल सही है, कोटा में स्थित है। <clears throat> इसके अलावा जो जोग गरसोप्पा है बच्चों, ये शरावती नदी पर स्थित है, तो ये ये मतलब देखेंगे तो सुमेलित नहीं है, तो यही आंसर इसका हो जाएगा। जो जोग जलप्रपात है, जोग गरसोप्पा जलप्रपात है, किस नदी पर है? शरावती नदी पर स्थित है, ठीक है। कहां पर? कर्नाटक राज्य में स्थित है, तो ये बात आपको याद रखनी है। इसके अलावा धुआंधार जलप्रपात अभी हमने डिस्कस किया, ये कहां पर है? नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में स्थित, ठीक है। चलिए <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बाहे बारेही पानी वाटरफॉल या फिर बाहेरी पानी जलप्रपात कहां पर स्थित? ऑप्शन देख लेते हैं, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल या फिर झारखंड। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों उड़ीसा। उड़ीसा में स्थित है बाहेरी बारेही पानी जलप्रपात। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण जलप्रपात है यहाँ पर आपको याद रखना है, डुडुमा, डुडुमा वाटरफॉल भी यहाँ पर स्थित है, ये बात भी याद रखना, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन उसी से रिलेटेड होगा। उड़ीसा राज्य में जो डुडुमा जलप्रपात है, है ना, ये किस नदी पर स्थित है? तो काफी इंपॉर्टेंट जलप्रपात है ये भी, यहाँ से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, याद रखना है। ऑप्शन देख लेते हैं, बुधावालंगा नदी, कृष्णा नदी, मुचकुंद नदी या फिर सोन नदी। तो मुचकुंद जो नदी है बच्चों, इस पर ही डुडुमा जलप्रपात उड़ीसा राज्य में स्थित है ना। ये सारे जलप्रपात मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ाए हैं, तो एक बार फिर से अब मैं बोलूंगा, यदि आपने लेक्चर नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, ठीक है। तो कहां पर है डुडुमा वाटरफॉल? मुचकुंद नदी पर स्थित है उड़ीसा राज्य में, आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट, ठीक है। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अंबोली घाट वाटरफॉल किस राज्य में स्थित है? अंबोली घाट, ऑप्शन देख लेते हैं, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल या फिर महाराष्ट्र। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य में अंबोली घाट जो वाटरफॉल है या फिर जलप्रपात है, ये लोकेटेड है, ठीक है, याद रखना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत का वजरई वाटरफॉल, वजराई वाटरफॉल किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन देख लेते हैं, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर गुजरात। तो ये भी बच्चों कहाँ पर है? बजरई वाटरफॉल भी कहाँ पर है? महाराष्ट्र राज्य में ही स्थित है, इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नोहकालिकाई वाटरफॉल जो वर्षा के कारण मुख्यतः बनता है, है ना, क्या नाम है? नोहकालिकाई वाटरफॉल कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन देख लेते हैं, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय या फिर सिक्किम। इसका आंसर हो जाएगा मेघालय राज्य में ये स्थित है नोहकालिकाई वाटरफॉल, ठीक है। और ये वर्षा के कारण बनता है, इसकी विशेषता ये है। मेघालय में आपको पता ही होगा चेरापूंजी, मासिमराम जैसे स्थान है जो विश्व के सर्वाधिक वर्षा वाले स्थान है। इसके अलावा यहाँ पर वर्षा भी काफी ज्यादा होती है, तो वर्षा के कारण ही ये बनता है नोहकालिकाई जलप्रपात, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का कौन सा जलप्रपात तमिलनाडु और कर्नाटक राज्य की बाउंड्री या फिर सीमा पर बनता है? ठीक है, ऑप्शन देख लेते हैं, अंबोली घाट, बजरई, राजरप्पा या फिर होगेनक्कल। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों डी, होगेनक्कल वाटरफॉल या फिर होगेनक्कल जो जलप्रपात है ये कहां पर? तमिलनाडु और कर्नाटक की बाउंड्री पर स्थित है, है ना। तो ये बात आपको याद रखना काफी इंपॉर्टेंट है, ऐसा भी क्वेश्चन कई बार घुमा के आ सकता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, पाइकारा जलप्रपात किस भारत के किस पर्वत पर स्थित है? तो काफी इंपॉर्टेंट है पाइकारा वाटरफॉल, है ना, कहां पर स्थित है? अरावली, सतपुड़ा, नीलगिरी या फिर शिवालिक। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों जो नीलगिरी माउंटेन है ना, नीलगिरी माउंटेन, यहाँ पर ही पाइकारा वाटरफॉल स्थित है। नीलगिरी माउंटेन कहाँ है? पश्चिमी घाट पर्वत आप देखते हैं और यहाँ पर इस प्रकार से पूर्वी घाट पर्वत देखते हैं। तो जहां पर ये आपस में मिलते हैं यहाँ पर ही बच्चों नीलगिरी, नीलगिरी माउंटेन स्थित है, ठीक है। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के मिलन स्थल पर ये स्थित है, आपको याद रखना। इसके अलावा इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो आप मुझे कमेंट में इसका आंसर दीजिए। नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, एक क्वेश्चन इसका आंसर दीजिए। इसके अलावा दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, इसका भी मुझे आंसर दीजिए, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर एक ऊटी हिल स्टेशन भी है, ऊटी हिल स्टेशन या फिर पर्वतीय नगर भी स्थित है, आपको याद रखना है, नीलगिरी में ही स्थित है, काफी महत्वपूर्ण माउंटेन है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो बच्चों ये 20 महत्वपूर्ण एमसीक्यूज मैंने डिस्कस किए जहां से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं बार बार, है ना। यदि आप जलप्रपात वाला टॉपिक देखेंगे तो यहाँ से यदि क्वेश्चन आएगा तो इनमें से ही आने की संभावना ज़्यादा होती है, ठीक है। तो इसके पहले मैंने थ्योरी लेक्चर ऑलरेडी कवर किया था, तो जिन बच्चों ने वो थ्योरी लेक्चर नहीं देखा तो पहले वो आप देख लीजिए, उसके बाद आप एमसीक्यूज वाला लेक्चर देख लीजिए, तो आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो फिलहाल आज के लेक्चर में इतना ही बच्चों। यदि आप मुझसे indian geography पढ़ना चाहते हैं, वर्ल्ड geography पढ़ना चाहते हैं, तो Root application पर मुझसे geography पढ़ सकते हैं, ठीक है। आज का वीडियो लेक्चर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ उठा पाएँ, ठीक है। मुलाकात होगी अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रख, ख्याल रखें और पढ़ते रहें। धन्यवाद, जय हिंद।